जाइबीम नमबुद्दा है आज हम मद्दे पर्दिस के ब्रहांदपूर जिले में डाक्टर वावास अंबेट के द्वार आज 26 नॉमबर को सविधान दिवस के रूप में अंबेट के चोरा पर यहां काफी देता हो और वोदी सुसाइटी के लोग यहां पोचे है क्योंकि 26 है को में बहुत तरवे सविधान दिवस की बहुत बहुत हर्दिक बधाई शुबकामनाई देता हूँ और जैसे कि आप सभी लोग अउगत है कि 1950 में इस सभीधान को बनाते हुए और 26 जनवरी 1950 को हमारे संपूर्ण भारत वर्ष में सभीधान को लागू किया गया था और इस सभीधान के माद्यम से हम सभी को हमारी मूलभूत और सभी हमारे विचारों को और हमको जो यहने विचारों के अभिवक्ति हमारे बाबा साहब अंबेटकर ने हमको दी है तो ऐसे बाबा साहब अंबेटकर को भी मैं नमन करते हुए और इस सभीधान दिवस की आप सभ को बहुत सारी बधाई बहुत सारी शुपकामने प्रिशित करता हूं और सभी देश्वासियों से कि सभीधान जो हमारा इस देश का है उस सभीधान के माध्यम से हमको हमारी सभी सुईदाओं के बारे में हमको अवकत होता है कि अनुसी जादी मोड़ से कि अद्देशर क्या करना जो सभीधान की मेरे कहना था कि सबसे पहले बाबा साफ के चंडों में नमन आज 26 नोवंबर को सभीधान सभा ने सभीधान दिवस सभीधान को अपनाया था क्योंकि दो वर्ष 11 महिने और 17 दिन में सभीधान पूरा बनक त्यार हुआ था आज की दिन सभीधान को भारत की सभीधान सभा ने अपनाया था और आज इसा कुछ होता तो उसका विरोध करेगी आज हमारी देश को आजादी प्राप तो हुई थी और आजादी प्राप्ति के बात हमारे लोक तंत्र और हमारा सभीधान बनना चाहिए इस पे तातकालिक नेत्रुत्म ने चिंतन किया और मानिय डॉक्टर भीमराओ अंबेलकर जी के नेत्रुत्में हमारा सभीधान का निर्मान हुआ दो साल से अधिक समय लगा और आजी के दिन 26 नोहमबर 1959 को वो सभीधान निर्मान होकर तयार होकर आज तयार हुआ और 26 जन्वरी 1950 को लाग हुआ और उस कानून के तहत उस सभीधान के तहत आज जो बाबा साइब डाक्टर अंबेलकर भीमराओ जी ने जो हमको दिया वो आज तक हम लगातार जो कानून की सरकार चलती है कानून का देश में राज है पहले राज तंत्र था अब कानून का राज होता है एक सरकार एक पालिटी की सरकार जीतती है तो वो सरकार बराती है और एक पालिटी की सरकार हारती है तो वो सरकार से बाहर होती है यह लोकतंत्र है चाहे छोटा हो बड़ा हो अमीरों गरीब हो लेकिन प्रशासन का कानून का राज चलता है लोकतंत्र हमारा यह मजबूत अगर है तो इनकी देन हमारे डॉक्टर बाबासाब हैं यही आज उ पर दिबुद्धी सुसाइटिय और इंडिया नगर शाखा जीला शाखा के द्वारा और जो ब्रहानपूर शेत्र के अंतरगात जो आमबेट का रन्वियाई निवास करते हैं उनके द्वारा बहुत तर्वे सविदान दीवस के उपलक्ष में यहां पर सामुएक त्रिशन प अमबेटकर को अपनी और आकरशित करके यह साबीत करना चाह रही है क्योंकि आज का जो परिपेक्ष है भारत वर्ष में ऐसी किसी भी प्रकार की राजनितिक पार्टी नहीं है जो कि डॉक्टर वाउस साम बेटकर का नाम लिये बिना वो इस देश में राजनितिक कर रही ह और एक तरफ तो जो भी राजनितिक पार्टिया है वो सविधान दिवस को मनाती तो है लेकिन जो वास्तविक तरीके से सविधान की जो उद्देशिका है क्या चाहे हम कॉंग्रेस कहे या बीजेपी कहे क्या उन्होंने वास्तविक रूप से सविधान की जो परिकलपना है कि देखने में ये आता है कि सविधान के जो मौलिक 국्तव है जो समता स्वतंत दोता और न्याय को हमारा जो sahता है हमारा जो सरकार तो निच्चित तोर पर हमारा जो देश है वो विश्वगुरू होंगा और यही कारण रहा है कि हमारे देश में जो महापुरूश हो गए जिसमें बाबा साव अंबेटकर अगरणी है तथा का सम्मेक संबुद्ध अगरणी है और जो महापुरूश जिनोंने बहुजनों के अंबेटकर के अनुए हैं और सोसाइटी के कारेकरताओं के द्वारा बाबा साव अंबेटकर की प्रतिमा के पास में सामुई कुद्धों पर भारत का सविधानी देश में लागू हुआ ता काफी बाबा साविधान नहीं लिखते तो और या जिन जीते और आखिर कारण ब भारत का सविधानी देश में पूर्णा रूप से अगर देश में लागू हो जाए तो परियोरतान कुछ और और ही होगा इन तमाम बातों को लेकर तमाम भारती अंदा पालिटी की यहां मोर्चे से बात जो अद्धेस ते उनसे बात की गई कि इस देश के अंदर गेर सवि कि इदान के खिलाब में बाते करती है क्या उनकी खिलाब में देश दूरों की कारवाह होना चाहिए तो भारती एंदा पालिटी के नेतागी कि कि अमकी तरफ से कहां वहां पेस्वावाह होते क्यों नहीं ऐल सोले